Chucky B.
Realme 10 Pro जो आज ही लॉन्च हुआ है, fast refresh rate, narrow bezel display, mid segment 5G processor, 108 megapixel flagship camera sensor, super in design, huge battery and many more. दोस्तों आज मैं Realme 10 Pro का Unboxing और First impression बताने वाला हूँ। मेरा नाम milan है और आप देख रहे हैं Techie Street. और जैसे कि आपको पता है लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की अपडेट सबसे पहले हमारी चैनल में देखने को मिलते हैं, तो ऐसे ही लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला की वो देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल कर दीजिए और हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट ऑसम टेक अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जैसे हम नया वीडियो अपलोड करते हैं। तो सबसे पहले Unboxing से शुरू कर लेते हैं। तो ये है Realme 10 Pro का सिंपल सा व्हाइट कलर में बॉक्स। बॉक्स के लीड को ओपन कर लेते हैं तो सबसे पहले कार्डबोर्ड बॉक्स मिल जाता है। इस बॉक्स में सिम टूल, डॉक्यूमेंटेशन और क्लियर केस रेगुलर मिल जाएगा। फोन को थोड़ी देर के लिए साइड में रखते हैं और ये है 33 वोल्ट का पावर एडेप्टर और डेटा केबल। और ये पावर एडेप्टर बैटरी को 30 मिनट्स में 50% तक चार्ज कर देता है। फोन के प्लास्टिक रैप को रिमूव कर लेते हैं और बात करते हैं फोन के डिजाइन और बिल्ड की। फोन का फर्स्ट लुक फेमिलियर देखने को मिलता है। फोन का बैक ग्रेडियंट फिनिश के साथ आता है और काफी डिफरेंट डिजाइन देखने को मिल जाती है। टॉप कैमरा मॉड्यूल से ग्रेडियंट पैटर्न स्प्रेड आउट होती है जो फोन के लुक को काफी आई कैचिंग बनाती है और साथ में बैक काफी शाइनी भी देखने को मिल जाता है। फोन को डिफरेंट एंगल पे रखने से डिफरेंट ग्रेडियंट देखने को मिलते हैं। टॉप पार्ट का कलर स्काई ब्लू जैसा देखने को मिलता है और बॉटम पार्ट का वार्म गोल्ड कलर देखने को मिलता है। फोन का एंगल चेंज करने से लाइट ब्लू से डार्क ब्लू कलर की पैटर्न देखने को मिलती है और साथ में गोल्डन मैट फिनिश पैटर्न भी देखने को मिल जाती है और टच करने पे फील भी काफ़ी अच्छी मिलती है और, और स्मूथनेस भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। फोन में camera module double ring design में देखने को मिल जाता है और यहाँ पे जो मॉड्यूल है वो थोड़ी ऊपर उठी हुई है। टॉप में मेन कैमरा मिल जाता है और बॉटम में डेप्थ कैमरा मिल जाता है। वैसे फोन का बैक प्लास्टिक का मिलता है तो मटेरियल में Realme 10 Pro Plus की तरह यहाँ भी कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। और दोस्तों अगर आपको ये फ्लेसी कलर वाली पैटर्न नहीं पसंद है तो इसके अलावा दो और कलर मिल जाते हैं, ब्लैक एंड ब्लू। और दोस्तों मैंने ऑलरेडी Realme 10 Pro Plus का Unboxing और डिटेल रिव्यू वीडियो अपलोड कर दिया है। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर कार्ड में मिल जाएगी, जरूर से देख ले। बहुत ही प्रीमियम डिस्प्ले और अफोर्डेबल प्राइस के साथ आता है ये फोन। अब वापस आ जाते हैं Realme 10 Pro की तरफ। फोन में फ्रेम यहाँ पे गोल्डन कलर में मिल जाती है और यहाँ भी प्लास्टिक की फ्रेम यूज की गई है। और राइट साइड प्लेसमेंट देखें तो power button and volume rocker मिल जाता है और पावर बटन फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ आता है। बॉटम में three point five M M headphone jack मिल जाता है, लेकिन अभी ज्यादातर यूजर्स वायर्ड हेडफोन का यूज कम से कम करते हैं। हाँ, अगर गेमिंग फोन है तो हेडफोन जैक होना ही चाहिए। फोन की थिकनेस करीब एट पॉइंट वन एम एम की मिल जाती है और वेट करीब 192 ग्राम्स का है। ओवरऑल फोन की डिजाइन अच्छी देखने को मिलती है, लेकिन ये बॉक्सी टाइप डिजाइन है तो इन हैंड फील इतनी अच्छी नहीं मिलेगी।
फोन को कर लेते हैं स्टार्ट और बात करते हैं फोन की डिस्प्ले की। फर्स्ट लुक देखें तो साइड बेजल्स काफी पतली मिल जाती है। वैसे ये एलसीडी डिस्प्ले है, 6.72 इंच की स्क्रीन मिल जाती है, रिजोल्यूशन फुल एचडी प्लस मिल जाता है, रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज की मिल जाती है और DCI-P3 colour gamut भी मिलता है। साथ में 680 नीट्स की मैक्स ब्राइटनेस लेवल भी मिल जाती है। वैसे स्क्रीन और फ्रेम के मिडल में इस बार प्लास्टिक ब्रैकेट नहीं मिलेगा, तो फ्रंट स्क्रीन काफी रिफाइंड देखने को मिलती है। इससे पहले किसी भी फोन में माइक्रो बेजल्स वाली डिस्प्ले देखने को नहीं मिली है। स्क्रीन में left and right bezels 1 mm तक पतली मिल जाती है और एलसीडी डिस्प्ले में इतनी पतली बेजल्स कभी भी देखने को नहीं मिली है। हाँ, ओलेड टेक्नोलॉजी एडवांस है, लेकिन एलसीडी में इतनी पतली बेजल्स मिलना एक एडवांटेज है। वैसे चीन थोड़ी बड़ी मिल जाती है, इवन कई सारे फ्लैगशिप फोन में भी इतनी पतली बेजल्स देखने को नहीं मिली है। दूसरे फोन की एलसीडी डिस्प्ले के साथ कंपेयर किया जाए तो Realme 10 Pro की डिस्प्ले ब्राइटर देखने को मिलती है और डिस्प्ले में कलर्स भी शार्प मिल जाते हैं और कॉन्ट्रास्ट लेवल भी काफ़ी अच्छा मिलता है। साथ में rain hail and eye protection certifications भी मिल जाता है। फोन में ओएस की बात करें तो Realme UI 4.0 पे चलता है, जो बना है एंड्रॉइड 13 के ऊपर, जो बहुत सारे फीचर्स के साथ आता है। यहाँ पे बिग स्क्वायर फोल्डर डिजाइन मिल जाती है और पेज को स्वाइप करने के लिए लेफ्ट एंड राइट कर सकते हैं और ऐप को ओपन करने के लिए यहाँ पे डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं और इसका यूज़ करना काफ़ी इजी है। Realme 10 Pro में कैमरा की बात करें तो rear facing dual camera setup मिल जाता है, जहां पे प्राइमरी 108 मेगापिक्सल का Samsung HMS6 flagship sensor मिल जाता है, जो 1 बाई 1.67 इंच की सेंसर साइज के साथ आता है। Nine in one pixel fusion technology का यूज हुआ है यहाँ पे। सेंसर साइज सोनी के I M X six eight six के करीब मिल जाती है। Single pixel size point sixty four ultra pixel की मिलती है। आप यहाँ पे फोटोज के सैंपल्स भी देख सकते हैं। Realme 10 Pro में परफॉर्मेंस की बात करें तो स्नैपड्रैगन 695 ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिल जाता है, जो 5G connectivity के साथ आता है, जो TSMC के 6 नैनोमीटर फैब्रिकेशन प्रोसेस पे बना है। फोन में रैम LPDDR4X मिल जाती है और स्टोरेज UFS 2.2 मिल जाता है। Realme 10 Pro में बैटरी की बात करें तो 5000 mAh की बैटरी मिल जाती है। बैटरी को चार्ज करने के लिए 33 वोल्ट का फास्ट चार्जर मिल जाता है, जो एवरेज यूज पे बैटरी एक से डेढ़ दिन आसानी से चल। Realme 10 Pro की प्राइस की बात करें तो बेस वेरिएंट की प्राइस इंडियन रुपीज में करीब 18,200 से शुरू होती है। कंक्लूजन पे आए तो फोन में डिस्प्ले सुपर मिल जाती है, एलसीडी डिस्प्ले है, लेकिन व्यूइंग एक्सपीरियंस अच्छा मिलता है, कलर्स भी काफी शार्प देखने को मिल जाते हैं, कैमरा भी इस सेगमेंट में बेस्ट मिल जाता है, बैटरी अच्छी है और लाउड स्टीरियो स्पीकर्स भी मिल जाते हैं। अब देखना यह है कि इंडिया में कौन सी प्राइस में लॉन्च होता है। अब ज्यादा इंतजार नहीं करना है, Realme की 10 सीरीज जल्दी ही इंडिया में लॉन्च होने वाली है और कब लॉन्च होने वाली है वो लेटेस्ट अपडेट देखने के लिए ट्विटर हैंडल को फॉलो करना ना भूलें, क्योंकि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के अपडेट और न्यूज सबसे पहले वहीं देखने को मिलेंगे।
और लेटेस्ट गैजेट के क्विक अनबॉक्सिंग देखने के लिए इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो करना ना भूलें, क्योंकि वहां पे आप क्विक अनबॉक्सिंग देख सकते हैं। तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं Realme 10 Pro के बारे में, कौन सा फीचर आपको अच्छा लगा और कौन सी प्राइस में इंडिया में लॉन्च होना चाहिए, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। तो दोस्तों ऐसे ही लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला गिव अवे देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल कर दीजिए, हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट ऑसम टेक अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जैसे हम नया वीडियो अपलोड करते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले लेटेस्ट टेक अपडेट के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, have a great day and keep smiling.